स्वागत है आपका आपके चैनल smart study navodaya में। अभी Jawahar Navodaya Vidyalaya जो ऐसे बच्चे जो इस बार एग्ज़ाम देने वाले हैं वो खुश तो बहुत हैं, क्योंकि बहुत इंतज़ार के बाद जो है वो Jawahar Navodaya Vidyalaya का एग्ज़ाम जो है फाइनली हो जाएगा, क्योंकि admit card जो है वो डाउनलोड होना चालू हो गया है। और admit card download होना चालू हो गया मतलब आपका एग्ज़ाम जो है वो कंफर्म है। लेकिन लेकिन यहाँ पे कुछ बच्चों को अगर जैसे मोबाइल में खोलते हैं तो बहुत सारे प्रॉब्लम आ रहे हैं कि admit card download नहीं हो पा रहा है, खुल नहीं रहा है वेबसाइट। तो ऐसे सिचुएशन में देखिए समस्या हो रही है, तो प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है, ये डाउनलोड हो ही जाएगा। लेकिन देखिए आज मैं बताता हूँ आपको कि अगर आपको इस तरह की समस्या हो रही है तो इस समस्या का समाधान आप कैसे कीजिएगा, किस तरह से आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, क्या-क्या तरीका है इसका, बिना registration number के भी आप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको registration number नहीं पता है तो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे ही आप वेबसाइट में जाइएगा navodaya dot G O V dot in, इस वेबसाइट पे आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test 2021 for admission for student in Jawahar Navodaya Vidyalaya to class 6, जो 2021 और 22 मतलब 2021 में जो लिखने वाले हैं उनके लिए है। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक here कीजिएगा आप डाउनलोड admit card, जैसे यहाँ पे क्लिक here कीजिएगा तो आपको इस तरह का नोटिफिकेशन एक दिखाई देगा। ये इस पे आप देखिए लिखा हुआ भी है कि download admit card, click here to view prospectus and click here to class 6 registration, click here to print registration, previous year question booklet and find your registration number. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अगर आपको find your registration number, registration number नहीं पता है, आपको पता करना है तो उसके लिए आप फाइंड योर registration number कीजिए। अगर आपको admit card download करना है तो सबसे टॉप में देखिए admit card download लिखा हुआ है, उस पर आप क्लिक कीजिए। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बुकलेट चाहिए तो आप यहाँ पे प्रीवियस ईयर बुकलेट क्वेश्चन पे क्लिक कीजिए। अगर आप नए स्टूडेंट हैं जो आप नया फॉर्म भरना चाहते हैं तो click here to 6 registration, ये नए स्टूडेंट के लिए है। अब देखिए यहाँ पे जैसे ही आप डाउनलोड admit card क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको इस तरह का एक इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे लिखा हुआ है registration number. Registration number मतलब आप, आपका जो registration number होगा उस registration number को यहाँ पे आपको लिख देना है। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ जो है उसको आपको लिख देना है। तो इस तरह से जैसे ही आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है registration number and date of birth, आप जैसे ही यहाँ पे लिखते हैं उसके बाद फिर एक कैप्चा है। कैप्चा जो है यहाँ पे देखिए एफ ई एक्स एम इस तरह से कैप्चा है, उस कैप्चा को आप लिखिए। जब आप कैप्चा को लिख देते हैं और लिखने के बाद फिर आप क्या कर कीजिएगा, नीचे जो है जैसे ही आप कैप्चा को कीजिएगा साइन इन जैसे कीजिएगा तो आपको इस तरह का एडमिट कार्ड जो है वो निक-, आपको दिखाई देगा। इसमें फ़ोटो भी आपको नज़र आएंगे, कौन सी स्टेट का है वो नज़र आएगा, डिस्ट्रिक्ट क्या है। ये एक स्टूडेंट का है जो झारखंड के हैं, तो यहाँ पे देखिए स्टेट लिखा हुआ है, डिस्ट्रिक्ट लिखा हुआ है, ब्लॉक लिखा हुआ है, एडमिट कार्ड ओपन। आप इसको फिर क्या कर सकते हैं, प्रिंट का ऑप्शन है, प्रिंट आप यहाँ पे कर, कर सकते हैं, तो प्रिंट आप निकाल लीजिएगा। अगर आपके पास registration number नहीं है तो यहाँ पे आप क्या कीजिए, क्लिक here, यहाँ पे देखिए आपका option find your registration number है, फाइंड your registration number है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। इस पे आप क्या कीजिएगा, अपने अपना नाम डालिए, इंटर कैंडिडेट नेम यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए। उसके बाद फिर फादर नेम डालिए, फादर नेम डालने के बाद फिर मदर नेम डालिए, और मदर नेम डालने के बाद जो डेट ऑफ बर्थ आपने डाला है फॉर्म भरते समय में, उतना तो आपको याद होगा, जो डेट ऑफ बर्थ आपने डाला है वो डेट ऑफ बर्थ डालिए, और जो कैप्चा है उस कैप्चा को जो है आप टाइप कर लीजिए हूबहू जैसा लिखा हुआ है वैसे ही। आपको कैपिटल लिखा हुआ तो कैपिटल, स्मॉल लिखा होता है स्मॉल, तो जैसा भी आपको कैप्चा मिलेगा उसको आपको उसी तरह से टाइप कर लेना है, और उस, उस कैप्चा को जो है आपको जहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है टेक्स्ट का वहाँ पे आपको टाइप करके लिख देना है। जैसे ही आप लिखते हैं, साइन इन करते हैं, तो आपका जो है registration number भी आपको शो हो जाएगा। अगर registration number शो हो जाएगा तो आप आसानी से जो है अपना admit card download कर सकते हैं, क्योंकि registration number आपको देखिए पता ही कि admit card download कीजिएगा तो registration number and date of birth ये बहुत ही कंपलसरी होता है। तो ये दो चीज़ अगर रहेगी तो आपका किसी भी तरह का आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर registration number नहीं है, भूल गए हैं, नहीं मिल रहा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उस, उसको भी ये कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि जैसे ही आप खोलिएगा दिन के समय में, खासकर जब दिन के समय में आप खोलते हैं तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि एडमिट कार्ड तो डाउनलोड ही नहीं हो रहा है, जो आपका सर्विस है सर्विस अनअवेलेबल बता रहा है, है ना। तो यहाँ पे इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप क्या कीजिएगा, कुछ प्रॉब्लम, ये समस्या का समाधान आपका एक ही उपाय है। देखिए क्या कीजिए, होता क्या है दिन के समय में सब तो जगे हुए रहते हैं, और जगे हुए रहते हैं तो उस समय सब जो है वो बिजी रहते हैं नेट पे, कि सब खोलने पे बिजी रहते हैं। ऐसा टाइम चूज कीजिए जिस समय कोई सब सोए हुए रहते हैं। कहने का मतलब हो गया कि अगर आपको मोबाइल में करना है तो रात के दो बजे, तीन बजे, चार बजे ऐसे कोई समय में जो है आप खोलिए जिस समय सारे लोग सोए हुए रहते हैं। जब सारे लोग सोए हुए रहेंगे तो ऑटोमेटिक है कि सर्वर जो है उस समय बहुत ही फास्ट रहेगा, बहुत ही जल्दी जल्दी आपका खुल जाएगा। उसके बाद आप खोलिए और खोलने के बाद registration number डालिए, डेट ऑफ बर्थ डालिए, उसके बाद फिर फटाक से जो है आप, अगर आपके घर में प्रिंटर हो तो प्रिंट निकाल सकते हैं, अदरवाइज आप उसका, उसको डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इस तरह से भी जो आप अपना एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, admit card आपका देख सकते हैं कि आपका, उसके बाद आप कहीं पे भी प्रिंट आउट उसका निकलवा, निकलवा लीजिए। और ऐसे कैफ़े में जाइएगा जहाँ पे कंप्यूटर सेंटर, वहाँ पे जाइएगा तो आपका जल्दी हो जाएगा, क्योंकि उन, उन लोगों के पास ब्रॉडबैंड, ब्रॉडबैंड की सेवा रहती है तो बहुत ही फास्टली जो है वो काम करता है। वहाँ पे आपका admit card बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। मोबाइल से चाहते हैं तो इसका एक ही उपाय है, ऐसा समय चूज़ कीजिए जिस समय लोग सोए हुए रहते हैं, रात के बारह बजे, बारह, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, चार बजे। तो चलिए, एक छोटा सा वीडियो था, छोटा सा इन्फॉर्मेशन था, अच्छा लगा तो शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं हम इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thanks for watching.